Hello guys and a very warm welcome to SEEKHSHA. कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं कि तैयारी पूरे ज़ोरों शोरों में चल रही होगी और रिज़ल्ट का सबको इंतज़ार होगा, रहता ही है। मैं कुछ आ, ऐसा नहीं है कि आपके साथ कुछ स्ट्रेंज हो रहा है, ये एक ऐसी चीज़ है जो सब विटनेस करते हैं जो भी पेपर देते हैं। दोस्तों सेशन थ्री हमारा आज हम डिस्कस करेंगे आंसर राइटिंग का, जो कल के सेशन में यानी कि सेशन टू में मैंने आपको क्वेश्चन दिया था, बेसिकली उसको डिस्कस करेंगे। आंसर्स बहुत कम आ रहे हैं टेलीग्राम के ऊपर, ठीक है। एक बच्चे ने आंसर लिख करके भेजा था, दो बच्चों का आंसर आया मेरे पास टेलीग्राम के ऊपर, तो वो आपकी मर्ज़ी है, उसके अंदर कुछ भी फोर्सफुल नहीं है। भेजोगे तो आपका भला, नहीं भेजोगे तो भी अच्छा ही हो। 2000 प्लस नॉन वीडियो MCQ course है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। आप agriculture का कोई भी पेपर दे रहे हैं, आप नाबार्ड दे रहे हो, आप अभी जो डेवलपमेंट असिस्टेंट का पेपर आया नाबार्ड का वो दे रहे हो, ibps afo दे रहे हो, हर के लिए यूज़फुल है। अभी 50% ऑफ चल रहा है, हैप्पी 50 कोड यूज़ करोगे तो। क्वेश्चन जो था हमारा वो क्या था, enlist and explain advantages and problems of farm budgeting. तो ये हमारा सिंपल सा जो है क्वेश्चन था जो हमने कल दिया था आपको। तो 10 मार्क्स के लिए मैंने आपको क्वेश्चन बोला था लिखने को इन 40 वर्ड्स, ठीक है, 400 वर्ड्स, सॉरी 400 वर्ड्स के अंदर आपको ये आंसर लिखना था। एंड इसके अंदर बेसिकली फार्म बजटिंग जो है ये फार्म प्लानिंग का एक टॉपिक आता है, उसके अंदर बेसिकली फार्म बजटिंग का कंसेप्ट आता है, ठीक है। अब कई बच्चों ने इसको किस तरीके से यहाँ पर कंफ्यूज कर देते हैं कि फार्म बजटिंग को वो जो आपका एनुअल बजट जो सरकार पेश करती है उसके साथ रिलेट करके उससे लिंक करके इसको डाल देते हैं, बट ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो अल्टीमेटली यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना था, इंट्रोडक्शन, आपके बॉडी का आपको जो आंसर है उसका स्ट्रक्चर तो अच्छे से याद रखना ही रखना है। सबसे पहले आएगा इंट्रो, फिर आएगी बॉडी और फिर आएगा कंक्लूजन, ठीक है। अब इंट्रो के अंदर आपने क्या डाल देना है, आपने फार्म बजटिंग को एक्सप्लेन कर देना है, ठीक है। बॉडी के अंदर तो आपके एडवांटेजेस एंड प्रॉब्लम्स की बात वो पूछ ही रहा है, और फिर आपने अल्टीमेटली इसको कंक्लूड कर देना है, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन के अंदर आप फार्म बजटिंग को एक्सप्लेन कर दोगे, what is farm budgeting definition दे दोगे। तो फार्म प्लान से आप शुरू कर सकते हो कि फार्म प्लान क्या होता है कि भैया आप एक प्रोग्राम बना लेते हो कि अगले एक साल में मेरा मुझे अपने agriculture के अंदर ये सब एक्टिविटीज़ परफॉर्म करनी है, ठीक है। तो इन एडवांस जो फार्मर है वो पूरे का पूरा अपने एक साल का या दो साल का प्लान ड्रॉ कर लेगा, उसको हम क्या बोलते हैं, फार्म प्लान बोलते हैं, ठीक है। अब फार्म प्लान से ही बेसिकली आपका फार्म बजटिंग का कंसेप्ट इमर्ज होता है, क्योंकि जब आपके पास प्लान है तभी आप बजट बना सकते हो, ठीक है। अगर आपके पास कोई प्लान नहीं है तो आप बजट नहीं बना सकते।
अब आपको गोवा घूमने जाना है तो गोवा का आप पहले प्लान बनाओगे कि मेरे को गोवा घूमने जाना है, मेरे को सात दिनों के लिए घूमने जाना है, ठीक है, मेरे को फैमिली के साथ जाना है, फ्रेंड्स के साथ जाना है, प्लान बनाओगे, मेरे को ये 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 गोवा के अंदर करना है, वाटर स्पोर्ट्स करने हैं, ठीक है, बीच पे घूमना है, जो भी आपको करना है गोवा जा करके। तो अल्टीमेटली प्लान के हिसाब से फिर आप बजट बनाओगे ना, ठीक है। ऐसा तो नहीं है कि आप पहले बजट बना दोगे और फिर प्लान बनाओगे, तो वो एक प्रॉब्लम होती है। पहले आप प्लान बनाओगे और फिर आप बजट बनाओगे, और कुछ चीज़ें आप प्लान में से एलिमिनेट करोगे जब आप बजट सेट कर रहे होंगे, आपका ओवर बजट हो जाएगा। कुछ चीज़ें आप प्लान में इंक्लूड करोगे, आपको लगेगा कि हाँ यार ये मेरे बजट में आ सकता है। तो फार्म प्लान एक बेस बनता है बजट का, प्लान के ऊपर ही आप बजट बनाते हो, ठीक है। क्योंकि देखो प्लान बनाने को तो जब मर्जी बना लो, प्लान बनाने स्कूल में बच्चे टेंथ क्लास में शुरू करते हैं दोस्तों के साथ। मैंने टेंथ क्लास में शुरू किया था अपने फ्रेंड्स के साथ गोवा का प्लान बनाने जाने के लिए, ठीक है। और टेंथ क्लास से लेकर के अभी तक हम गोवा नहीं गए हैं हम फ्रेंड्स, ठीक है। उल्टा मेरे कुछ फ्रेंड्स कनाडा चले गए हैं, कुछ फ्रेंड्स श्रीलंका चले गए हैं, कुछ फ्रेंड्स यूरोप चले गए हैं। अल्टीमेटली अब वो गोवा तो क्या ही जाना है, है ना। तो वो दसवीं ग्यारहवीं में शुरू होते थे, वादे कस्में हुआ करती थी कि जाएंगे तो गोवा एक साथ जाएंगे, नहीं तो नहीं जाएंगे, और उनमें से बहुत से लोग फिर बाद में जा करके आ भी चुके। तो बेसिकली प्लान बनाने में कुछ नहीं जा रहा, तो प्लान आप बना सकते हो बिना बजट के भी, लेकिन आप बजट तब तक नहीं बना सकते जब तक आपका प्लान ना हो। ओके, अब जो आप जब फार्म प्लान को मॉनेटरी टर्म्स में एक्सप्रेस करते हो, ठीक है, कि भाई कितना मेरा खर्चा होगा, कितना मेरे मेरे पास पैसा आएगा, और जब मैं जो मेरे पास पैसा आएगा उसमें से खर्चा माइनस करके मेरी नेट इनकम कितनी बनेगी, तो वो सारी की सारी चीज़ें बजटिंग में आ जाती हैं। बजटिंग अलग अलग टाइप्स का हो सकता है, partial, enterprise, cash flow, complete complete. अब कुछ बच्चे क्या गलती कर देंगे, अगर वो इंटरनेट को फॉलो करके सिर्फ इसका आंसर लिखेंगे, वो इन बजटिंग टाइप्स को एक्सप्लेन करना शुरू कर देंगे फार्म बजटिंग को, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी गलती होगी, क्योंकि अपने से क्वेश्चन में कहीं पर भी पूछा है कि what are the types of farm budgeting, उसने तो अपने से पूछा है एक्सप्लेन एडवांटेजेस एंड प्रॉब्लम। अब अगर मैं ये वाली स्टेटमेंट नहीं भी लिखूंगा ना मेरी डेफिनेशन के अंदर, तो मेरी डेफिनेशन के ऊपर कोई बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मेरी डेफिनेशन इनकम्प्लीट रह जाएगी। ये जो फोर्थ पॉइंट है, अगर मैं ये नहीं लिखूंगा तो इसका मतलब ये नहीं है कि मेरी डेफिनेशन इनकम्प्लीट रह जाएगी। इसका मतलब मैं ये क्यों डाल रहा हूँ, मैं सिर्फ और सिर्फ एक इंप्रेशन क्रिएट करना चाहता हूँ एग्जामिनर पे। कई बार मैं एक दो स्टेटमेंट्स ऐसी डाल दूंगा अपने आंसर में जिससे एग्जामिनर को ये आइडिया लग जाए कि हाँ यार लड़के ने पढ़ रखा है या लड़की ने पढ़ रखा है, ठीक है। वो एक टैलेंट होता है, अब उसके अंदर टैलेंट क्या होता है, वो प्रैक्टिस से आता है। उसमें आपको ये भी देखना है कि आप अपने बहुत ज़्यादा वर्ड्स ना वेस्ट कर दो, उसमें आपको ये भी देखना है आप अपना बहुत ज़्यादा टाइम ना वेस्ट कर दो, उसमें आपको ये भी देखना है कि आप जो आंसर की डिमांड है उससे डेविएट ना हो जाओ। तो यहाँ पर मैं डेविएट नहीं हुआ, मैंने डेफिनेशन का पार्ट बना करके ही बता दिया कि फार्म बजटिंग जो है वो अलग अलग टाइप की हो सकती है। एक लाइन के अंदर कितने मेरे वर्ड्स यहाँ पर गए होंगे?
दस बारह वर्ड्स की गेम है, ठीक है। तो अगर इसको लेकिन आप लंबा कर दोगे फिर ये जो आपकी नॉलेज है ये वेस्ट हो जाएगी, आपके लिए श्राप बन जाएगी। तो नॉलेज को वरदान बनाना है, श्राप नहीं बनाना, ठीक है। एडवांटेजेस के ऊपर फिर सीधा बॉडी के ऊपर आ जाएंगे, कनेक्टिंग पॉइंट जरूर डालना है। मैंने आपको पहले भी बोला था कि जो भी आपका इंट्रोडक्शन, बॉडी और कंक्लूजन है, इनके बीच में कनेक्ट होना चाहिए। तो फार्म बजटिंग में अब इस तरीके से इंट्रोडक्शन में कंक्लूड करोगे, farm budgeting has a lot of advantages, few of them are, इस तरीके से कुछ भी सिंपल सी लाइन डाल करके कनेक्ट कर दो, लेकिन कनेक्ट जरूर करो। एडवांटेजेस में क्या आ जाएगा, सबसे पहले तो जब फार्मर बजट बनाता है तो उसको डिफरेंट डिफरेंट सिस्टम्स का पता चलता है। अब जैसे क-, क्या करते हैं, I belong to business family, तो जैसे हम किसी का बिजनेस देखते हैं ना, तो हम लोग बोल देते हैं यार इसके तो मजे हैं, कितना पैसा कमा रहा है। तो फार्मर को भी शायद ऐसा लगता हो कि यार वो वाला क्रॉप ग्रो कर लेते हैं या उस तरीके से agriculture प्रैक्टिस कर लेते हैं जैसे गांव का सरपंच कर रहा है। बट अल्टीमेटली उस सिस्टम के अंदर खर्चे क्या हैं, उस सिस्टम के अंदर प्रॉब्लम्स क्या फेस करनी पड़ती है, उस सिस्टम के अंदर एक्सपेंडिचर कितना होगा, उस सिस्टम के अंदर सीड्स, पेस्टिसाइड, फर्टिलाइजर वगैरह की रिक्वायरमेंट कितनी है, वो कुछ उसको पता नहीं और वो शुरू कर दे तो अल्टीमेटली उसको लॉस होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहेंगे। तो बजट क्या करता है, बजट से फार्मर को एक आइडिया लग जाता है कि यार जो अलग-अलग सिस्टम या प्रैक्टिसेस फॉलो हो रही हैं वो उसको कितना प्रॉफिटेबल रहेगा, उसके लैंड के लिए कितना प्रॉफिटेबल रहेगा, उसकी इकोनॉमी के हिसाब से क्या वो सिस्टम फेजेबल है, तो उससे उसका पैसा बच जाता है, क्योंकि उसको एडवांस में ही पता चल जाएगा कि हाँ यार ये मेरे बजट के अंदर आता है या नहीं आता, या इसके ऊपर जो मुझे रिटर्न मिल रही है वो मेरी एक्सपेक्टेड रिटर्न जितनी है या नहीं है, ठीक है ना। इससे क्या होता है, डेफिनेट बेसिस एक फार्मर के पास आ जाते हैं, वो अलग-अलग सिस्टम को कंपेयर करके एक बेस्ट सिस्टम जो है वो चूज कर पाएगा। जैसे अब वो क्रॉप्स हैं तो वो देख लेगा कि हाँ यार ये वाली क्रॉप और ये वाली क्रॉप में इसमें इतना खर्चा है, एक ए क्रॉप होगी एक बी क्रॉप होगी, ए में इतना खर्चा है और इतना इसमें इनकम आएगा, इसमें इतना एमएसपी मिलता है, इतना इसका यील्ड होता है। फिर बी का देखेगा ये ये ये, फिर अपने पास देखेगा कि मेरे पास क्या अवेलेबिलिटी है, लैंड साइज कितना है, और उसके हिसाब से कंपेयर करके एक बेटर डिसीजन ले पाएगा। उसके अलावा बजट उसको एक अच्छा बैलेंस मेंटेन करने में रखता है between crops, between crops in a cropping system of farming and a good balance between crops and livestock in crop and livestock system. तो बेसिकली अपने बजट के हिसाब से जब वो प्रॉपर प्लानिंग कर लेगा, एक फार्म बजट फॉर्म कर लेगा, तो उसको एक आइडिया रहेगा कि हाँ यार उसको किस तरह की, अगर वो मिक्स्ड फार्मिंग में जा रहा है तो किसका मिक्स उसको कितना लेना है, ठीक है, अगर क्रॉप एंड लाइवस्टॉक सिस्टम के अंदर जा रहा है तो किस तरीके से उसको बैलेंस मेंटेन करना है, ठीक है, उसको एक आइडिया लग जाएगा कि हाँ यार वो अपने लिए एक टारगेट सेट कर लेगा कि क्रॉप से मेरा एनुअली इतना इनकम आना चाहिए, लाइवस्टॉक से इतना आना चाहिए।
उसके अलावा उसको हेल्प करेगा कि एडवांस में वो देख सके कि उसको कितना सीड, फर्टिलाइजर और बाकी के सप्लाईज वगैरह चाहिए पूरे साल के अंदर और उसके ऊपर कितना खर्चा होगा, कुछ बफर वगैरह के अंदर भी क्योंकि रखना होता है, ठीक है। बजट उसको हेल्प करेगा कि कितना फीड रिक्वायर्ड है लाइव स्टॉक के लिए, कितना वो खरीद के रख सकता है, कितना मार्केट में लीन सीजन में भी अवेलेबल हो जाएगा। ये सारा आइडिया उसको लग जाएगा कि यार पूरे साल में मेरे को इतना फीड चाहिए होगा, इतना मैं अभी खरीद के रख लेता हूँ, स्टोर कर लेता हूँ, इतना मैं बाद में खरीदूंगा। तो ये सारे आइडियाज जो है फार्म प्लानिंग और बजटिंग के साथ उसको लगेंगे। Budget helps in determining the amount of cash. अब उसको ऐसा तो नहीं है ना कि सब कुछ खरीद खराद के रख लिया, मुझे अब क्या चाहिए, उसको कुछ तो कैश भी चाहिए, क्योंकि फार्म के ऊपर पचास तरह के ऑपरेशन है, ट्रैक्टर चलाना है, उसमें डीजल डलवाना है, तो वो डीजल को तो स्टोर करके नहीं रख सकता ना, वो तो उसके लिए उसको पैसा चाहिए, ठीक है। और भी कोई इमरजेंसीज आ जाती हैं तो उसको कितना अमाउंट ऑफ कैश, सारी जो अनसर्टेनिटीज हैं उनको ध्यान में रखते हुए कितना उसको पैसा चाहिए वो भी उसको ध्यान में रखने में हेल्प करेगा। तो अगर वो अनसर्टेनिटी आ जाती है तो वो उसको बेटर मैनेज कर पाएगा। अब फॉर एग्जाम्पल एकदम से कोई डिजीज इमरजेंस आ जाए, ठीक है, फिर उसको क्या करना पड़ेगा, अगर उसके पास कैश नहीं होगा, पहले से उसने उसको प्लान करके नहीं रखा होगा, तो उसको मैनेज करने के लिए फटाफट से उसको बैंक तो लोन देगा नहीं, लोन बैंक के पास फॉर्मेलिटीज उसको पूरी करनी पड़ेंगी, तो फिर वो किसके चंगुल में फंस जाएगा, मनी लेंडर के, क्योंकि उसके पास तो लिक्विड कैश है नहीं, उसके पास तो लिक्विडिटी कोई भी है नहीं, तो लिक्विडिटी के लिए वो फिर किसके पास जाएगा, इनफॉर्मल इंस्टीट्यूशन के पास जाएगा, जो एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है agriculture के लिए। ओके, उसके बाद जी उसको बजट ये भी हेल्प करता है कि वो ये देख सके सारा एस्टिमेशन लगा करके उसको कि रिटर्न कितना मिलेगा, जो भी वो एक्टिविटी परफॉर्म कर रहा है उससे कितना रिटर्न एक्सपेक्टेड है, ठीक है। उसके अंदर वो ये देखेगा कि कितना वो खर्चा कर रहा है, कितना वो इन्वेस्ट कर रहा है, क्या इन्वेस्टमेंट के हिसाब से उसको रिटर्न मिल रहा है। तो ये सारी चीज़ें जो है बजट, जो फार्म बजटिंग है उसको डिटरमिन करने में हेल्प करेगा। लिमिटेशन, लिमिटेशन जो नॉर्मल किसी भी बजटिंग की होती है ना, वो फार्म बजटिंग में भी डाल दो। सबसे पहले तो बजटिंग में आप क्या कर रहे हो, फ्यूचर प्रेडिक्ट करने की कोशिश कर रहे हो, बहुत सारी चीजें आप एज्यूम करते हो, ठीक है। फार्मर एज्यूम करेगा कि हाँ भाई आज की सिचुएशन के हिसाब से सीड का ये रेट रहेगा, पेस्टिसाइड का ये रहेगा, फर्टिलाइजर का ये रहेगा, फीड अभी मार्केट में अवेलेबल है तो फ्यूचर में भी अवेलेबल हो जाएगा। तो वो तो बहुत सारी एजम्पशन है ना, मार्केट के अंदर चेंज आ सकता है, तो डेफिनेटली मार्केट के अंदर चेंज आएगा तो बजट आपका पूरे का पूरा जो है वो हिल सकता है। और अगर आपका एक सिंगल ऑपरेशन का भी बजट हिल गया ना, वो पूरे के पूरे आपके सिस्टम को इफेक्ट कर देगा। दूसरा, कॉस्टली भी होता है, क्योंकि आपको देखो फार्मर को बजट बनाना है प्रॉपर एक, तो उसको अब यहाँ पर जो ये पॉइंट लिखा हुआ है ना, ये बेसिकली गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से लिखा है, लेकिन अगर फार्मर एक एजुकेटेड पर्सन नहीं है, लिटरेसी लेवल लो है, तो डेफिनेटली वो किसी को हायर करेगा बजट बजट प्रिपेयर करने के अंदर। ऐसी बहुत सारी कंपनीज हैं, तो डेफिनेटली वो उसको कॉस्टली पड़ता है। रिजिडिटी, बजट आपका एक बार बन गया तो वो रिजिड होता है, उसके अंदर जो टाइम के हिसाब से चेंजेस आ रहे हैं वो चेंजेस आपको इंट्रोड्यूस करने पड़ेंगे। एक्सेसिव स्पेंडिंग हो जाती है कई बार उसके चक्कर में, क्योंकि आपने एक बार जो बजट बना दिया फिर उसी के हिसाब से आप चलते हो। मैनिपुलेशन का स्कोप होता है, ठीक है। उसके बाद कई बार एक्सपेंसेस जो है, जो जो आप एलोकेट करते हो दैट बिकम्स यू नो उसके अंदर एक प्रॉब्लम दूसरी ये आ जाती है कि आपने अननेसेसरी एक्सपेंस को एलोकेट कर दिया पैसा अभी, लेकिन फ्यूचर के अंदर उसकी कोई रिक्वायरमेंट ही नहीं थी, क्योंकि आप फ्यूचर प्रेडिक्ट नहीं कर सकते ना इसके अंदर। ठीक है जी। उसके अलावा फाइनेंशियल आउटकम ज़रूरी नहीं है कि इसका हर बार जो है वो पॉजिटिव हो, टाइम कंज्यूमिंग भी होता है। और दूसरी प्रॉब्लम फार्म बजटिंग की इंडिया जैसी कंट्री के अंदर ये है कि जो लिटरेसी लेवल है वो थोड़ा यहाँ पर लो है। ठीक है, तो थोड़ा बहुत इसके अंदर एक्सपेंशन करके आप फर्दर लिख सकते हो। ये जो मैंने आपको पॉइंट्स दिए हैं ना, ये सारे सिर्फ मैंने आपको फॉर्डर पॉइंट्स दिए हैं, इसके ऊपर आंसर फिर आपको बिल्डअप करना है और आंसर मेरे को भेजना है। ठीक है, लिमिटेशंस को भी और बेटर किया जाता है, किया जा सकता है। ठीक है, मेरे पास आज थोड़ा टाइम कम था तो मैंने एज इट इज लिमिटेशन जो मेरे को, मेरे पास एक फाइल पड़ी थी वो मैंने डाल दिया। लिमिटेशंस को इसके अंदर और आप बेटर कर सकते हो। इसके अंदर आप लिमिटेशंस में और क्या पॉइंट डाल सकते हो फार्म बजटिंग के अंदर। फार्म बजटिंग के अंदर आप लिमिटेशन में ये पॉइंट भी एक एडअप कर सकते हो कि इंडिया का जो agriculture है वो मानसून डिपेंडेंट है। ये देखो खींचने वाली बात हो जाती है। ठीक है, मानसून डिपेंडेंट है, मानसून डिपेंडेंट है तो बेसिकली प्रेडिक्टेबल नहीं है। मानसून के लिए हम क्या बोलते हैं कि यार ये प्रेडिक्टेबल नहीं है, तो प्रेडिक्टेबल नहीं है तो इंडिया के सिनेरियो में जहाँ पर वेदर प्रेडिक्टेबल नहीं है और मेजर agriculture जो है वो रेन फेड है, तो डेफिनेटली एक फार्म बजटिंग जो है वो प्रॉब्लम यहाँ पर क्रिएट कर सकता है, है ना। उसके अलावा एडवांटेजेस में भी आप एक पॉइंट डाल सकते थे। मैं यहाँ पर एक एडवांटेजेस में पॉइंट ऐड करना चाहूँगा कि अगर एक प्रॉपर बजटिंग प्रिपेयर्ड है और farm loan, farm plan prepared है तो फार्मर को एक्सपेंशन के लिए बैंक वगैरह से जो लोन है वो भी बहुत इजीली मिल जाता है यहाँ पर। ठीक है, तो वो भी आप एक पॉजिटिव पॉइंट इसके अंदर डाल सकते हैं। बाकी आंसर्स मेरे पास दो आए हुए हैं, वो मैं चेक करता हूँ, उसमें क्या पता कुछ और अच्छे पॉइंट्स मिले। ठीक है, तो वो मैं जब चेक करूँगा तो उसके अंदर ही आपको बता दूंगा कि ये पॉइंट वैलिड है या नहीं है या जैसे भी है। ओके, अब नेक्स्ट लेक्चर का जो क्वेश्चन है उसमें आपका है लैंड इक्विवेलेंट रेशियो के ऊपर क्वेश्चन है। ठीक है, what is land equivalent ratio और इसके एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस बताने हैं। अगेन टेन मार्क्स का है, अभी मैं टेन मार्कर्स ही करा रहा हूँ आपको, फोर हंड्रेड वर्ड्स। ये आप मुझे भेज सकते हैं, इसको हम चेक कर देंगे और आपको इसका रिस्पॉन्स जो है टेलीग्राम पे ही आपने आंसर लिख करके भेजना है और टेलीग्राम पे ही आपको इसका रिस्पॉन्स जो है डिटेल्ड जो एनालिसिस है वो मिल जाएगा। ठीक है, चलिए अब मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में एंड पीडीएफ टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगा। पीडीएफ बड़े सारे डले नहीं है तो वो आज या कल में सुबह तक डल जाएंगे जितने भी पेंडिंग है। और आप Whatsapp कर सकते हो, मेल कर सकते हो, यूट्यूब पे कमेंट कर सकते हो। सेशन अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड लाइक करें। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, till then take care and bye.